जंगल में एक मानव चिड़ा रहता था। मानव चिड़ा बहुत ही सुंदर और मेहनती था। मानव चिड़े की एक दोस्त सोनू चिड़िया भी थी। सोनू चिड़िया मानव चिड़े को बहुत ज़्यादा ही पसंद करती थी, परंतु मानव चिड़ा तो अभी सिर्फ अपना कारोबार सेट करना चाहता था।
मानो चिड़े, तुम मेरे बचपन के दोस्त हो और अब हम बड़े हो गए हैं, तो फिर तुमने क्या सोचा है? हाँ सोनू चिड़िया, मुझे बस अपना एक अच्छा सा कारोबार शुरू करना है और बहुत ज्यादा अमीर होना है। अरे मानो चिड़े, बस तुम तो हर समय काम की ही बातें करते रहो, बस अब मेरी बात सुनो तुम। मानो चिड़े, मैं तुमसे शादी करना चाहती हूँ और हम तो बचपन के दोस्त हैं, क्या तुम मुझसे शादी करोगे? अरे सोनू चिड़िया, ये तुम क्या कह रही हो? तुम्हें क्या हो गया है? शादी के बारे में तो मैंने अभी सोचा भी नहीं है और मैं शादी अभी करूँगा भी नहीं, क्योंकि मुझे अपना कारोबार अच्छे से सेट करना है और काफी ज्यादा अमीर बनना है। मानो चिड़े, ये तुम क्या कह रहे हो? तुम्हें तो हर हाल में मुझसे शादी करनी ही पड़ेगी, क्योंकि तुम तो मुझे पसंद करते हो ना। अरे नहीं नहीं सोनू चिड़िया, ऐसा कुछ नहीं है, तुम बहुत सुंदर हो, परंतु मैं तुमसे शादी नहीं कर सकता हूँ।
मानो चिड़े की बात सुनकर सोनू चिड़िया बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है और वहां से चली जाती है।
आज मानो चिड़े ने मेरे साथ बिल्कुल भी अच्छा नहीं किया है, वे मेरे साथ शादी नहीं कर सकता, मतलब वे अमीर होने के बाद अपनी पसंद की चिड़िया से शादी करेगा, परंतु ये सब मैं नहीं देख सकती हूँ।
ये कहकर सोनू चिड़िया गुस्से में वहां से भी चली जाती है और जंगल में जहरीली जड़ी बूटियों के पास आती है और एक जड़ी बूटी तोड़कर वे खाने लगती है। जहरीली जड़ी बूटी खाने के बाद सोनू चिड़िया जमीन पर लेट जाती है कि वहीं पर सोनू चिड़िया का भाई सोनू चिड़ा वहां पर आता है।
मेरी बहन सोनू चिड़िया, ये तुम्हें क्या हो रहा है? तुम ऐसे जमीन पर क्यों लेटी हुई हो? भाई, मानो चिड़ा मुझसे शादी नहीं करना चाहता, इसीलिए मैंने ये जहरीली जड़ी बूटी खा ली है। अब मैं नहीं जीना चाहती हूँ।
बस फिर क्या था, उसी समय सोनू चिड़िया अपने प्राण खो देती है।
उस मानो चिड़े की वजह से आज मेरी इकलौती बहन ने अपनी जान दे दी है। मैं उसे सबक सिखा के ही रहूंगा, वे कभी खुश नहीं रहेगा। मैं उस मानो चिड़े की शादी कभी किसी दूसरी चिड़िया से नहीं होने दूंगा।
जब मानो चिड़े को ये बात पता चलती है कि सोनू चिड़िया ने अपनी जान गंवा दी है तो मानो चिड़ा बहुत ज़्यादा उदास हो जाता है।
सोनू चिड़िया इतनी बेवकूफ होगी, मैंने कभी सोचा भी नहीं था। मेरे लिए भला वे अपनी जान कैसे दे सकती है।
बस फिर ऐसे ही समय बीतता गया। मानो चिड़े की कड़ी मेहनत करने के बाद मानो चिड़ा अमीर हो जाता है और इसके पास एक बड़ा सा फलों का खेत और एक फलों की दुकान होती है।
आज मैं बहुत ज्यादा खुश हूँ तोते, मैंने अपनी कड़ी मेहनत के बाद अपना अच्छा कारोबार बना ही लिया और मैं अमीर हो गया हूँ। बस अब मेरा शादी करने का समय आ गया है, इसीलिए मैंने सोच लिया है कि अब मैं किसी अच्छी सी चिड़िया से शादी कर लूंगा। अरे मानो चिड़े, तुमने तो मेरे मुंह की बात ही छीन ली। मैं भी तुमसे यही कहने वाला था कि अब तुम्हें शादी कर लेनी चाहिए, और तो और तुम्हारा दोस्त होने के नाते मैंने तुम्हारे लिए एक अच्छी सी और सुंदर सी चिड़िया ढूंढ ली है। अरे वाह तोते, अगर तुमने मेरे लिए एक चिड़िया ढूंढी है तो वे जरूर अच्छी ही होगी।
अगले दिन तोता मानो चिड़े को मीनू चिड़िया के घर में ले आता है।
मानो चिड़े, यह है सुशील और सुंदर चिड़िया, मैं तुमसे इसी चिड़िया की बात कर रहा था। अरे वाह भाई तोते, मीनू चिड़िया तुम तो वाकई बहुत सुंदर हो। इनका घर देखकर तो ऐसा ही लगता है कि ये भी मेरी तरह काफी ज्यादा मेहनती हैं। हाँ मानो चिड़े, मैंने भी आपकी तरह कड़ी मेहनत करके ये अपना एक बड़ा सा घर बनाया है और साथ ही साथ अपना एक सब्जियों का खेत भी लगाया है।
फिर मानो चिड़े को मीनू चिड़िया पसंद आ जाती है और अगले दिन मानो चिड़ा मीनू चिड़िया से शादी करके उसे अपने घर में ले आता है। मानो चिड़े की शादी की खबर जब सोनू चिड़े तक पहुंचती है तो वे बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाता है।
मैं अपनी बहन सोनू चिड़िया से किया वादा जरूर पूरा करूंगा और मानो चिड़े की शादी में खत्म करवा दूंगा।
दूसरी तरफ मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा खुशी खुशी रह रहे होते हैं।
मीनू चिड़िया तुम बहुत अच्छी हो, परंतु तुम्हारा भाई मुनमुन चिड़ा वे हर किसी से लड़ाइयाँ क्यों करता रहता है? इसे कुछ तमीज सिखाओ तुम। अच्छी, मुनमुन चिड़ा मेरा भाई है। हाँ वे थोड़ा झगड़ालू है, परंतु इसके खिलाफ मैं कुछ भी बुरा नहीं सुन सकती हूँ।
दूसरी तरफ सोनू चिड़ा मीनू चिड़िया और मानो चिड़े को अलग करवाने का कोई उपाय सोच रहा था कि इसे सामने मीनू चिड़िया का भाई मुनमुन चिड़ा दिखता है, जिसे कुछ कौवों ने घेरा हुआ होता है।
मुनमुन चिड़े, हमने तुम पर भरोसा करके तुम्हें कितना सारा भोजन उधार पर दिया था, परंतु तुम हमारा भोजन वापस नहीं कर रहे हो। मैं नहीं दूंगा कोई भोजन, कर लो जो करना है तुम सबको।
फिर गुस्से में सारे कौवे मुनमुन चिड़े को मारने लगते हैं और मुनमुन चिड़ा काफी ज्यादा जख्मी होकर बेहोश हो जाता है। ये सब देखकर सोनू चिड़े के दिमाग में एक शातिर सा उपाय आता है और सोनू चिड़ा मुनमुन चिड़े को अपने पंजों से पकड़कर मीनू चिड़िया के पास ले जाता है।
मीनू चिड़िया, मीनू चिड़िया, देखो तुम्हारा भाई कितना ज्यादा जख्मी है और बेहोश हो गया है। अरे चिड़े, मेरे छोटे भाई को इतनी बेदर्दी से आखिर किसने मारा है? मीनू चिड़िया, तुम्हारा पति मानो चिड़ा तुम्हारे भाई से बहुत ज्यादा जलता है और उसने ही तुम्हारे भाई को इतनी बुरी तरह से मारा है। मुझे पता है कि तुम मेरी बातों पर यकीन नहीं करोगी, लेकिन मैंने अपनी इन दोनों आंखों से खुद देखा है।
ये सारी बातें सुनकर मीनू चिड़िया को अपने पति पर बहुत ज्यादा गुस्सा आने लगता है। कुछ ही देर के बाद मानो चिड़ा भी वहां पर आ जाता है।
अरे सोनू चिड़े, तुम तो सोनू चिड़िया के भाई हो ना? सोनू चिड़े को छोड़े, आपने अपना बदला लेने के लिए मेरे भाई को इतनी बुरी तरह से मारा है कि मेरा भाई अभी हॉस्पिटल में है और उल्लू वैद्य जी उसका इलाज कर रहे हैं। और उल्लू वैद्य जी ने मुझसे कहा है कि अगर मेरे भाई को तीन दिन में होश ना आया तो मेरा भाई मर भी सकता है।
मीनू चिड़िया और मानो चिड़े की लड़ाई करवाकर सोनू चिड़ा वहां से भाग जाता है।
मीनू चिड़िया, मेरा यकीन करो, मैंने तुम्हारे भाई को नहीं मारा है। नहीं, आप जब मेरे भाई को इतनी बुरी तरह से मार सकते हो तो आप मुझे भी मार सकते हैं। मैं जा रही हूँ और मैं अब वापस कभी नहीं आऊंगी।
ये कहकर मीनू चिड़िया वहां से चली जाती है। मीनू चिड़िया के जाते ही वहां पर सोनू चिड़ा आ जाता है।
देखा मानो चिड़े, मैंने तुमसे अपनी बहन का बदला आखिर ले ही लिया। अब मीनू चिड़िया कभी वापस नहीं आएगी। और तुम्हें पता है कि मैंने मीनू चिड़िया से झूठ कहा है कि तुमने मीनू चिड़िया के भाई को मारा है। मीनू चिड़िया के भाई को कालू कौवे के परिवार ने मारा है और बेचारी मीनू चिड़िया समझ रही है कि मीनू चिड़िया के भाई को तुमने मारा है। सोनू चिड़े, मैंने तुम्हारी बहन के साथ कुछ भी गलत नहीं किया था, तो फिर तुम मुझसे बदला क्यों ले रहे हो? बस मानो चिड़े, मुझे कुछ नहीं पता, तुम्हारी वजह से मेरी बहन आज मेरे साथ नहीं है, इसीलिए मैं तुमसे हमेशा अपना बदला लेता रहूंगा।
बस इतना कहकर सोनू चिड़ा खुशी खुशी वहां से चला जाता है। सोनू चिड़े की बात सुनकर मानो चिड़े को एक उपाय आता है।
सोनू चिड़े ने मुझे बताया है कि कालू कौवे के परिवार ने मुनमुन चिड़े को मारा है। मुझे कुछ तो करना ही पड़ेगा अब।
फिर मानो चिड़ा फौरन कालू कौवे के पास चला जाता है और मानो चिड़ा कालू कौवे के परिवार के पास आकर उन्हें सारी बात बताता है।
कालू कौवे, बस तुम मेरी पत्नी को सारी हकीकत बता दो कि मैंने मुनमुन चिड़े को नहीं मारा है। मानो चिड़े, मीनू चिड़िया का भाई मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है। मैंने उसे ढेर सारा भोजन उधार पर दिया था, लेकिन उसने मुझे मेरा भोजन वापस ना किया, इसीलिए हम सब कौवों ने मिलके उसे बहुत बुरी तरह से मारा है। लेकिन अगर तुम कहते हो तो मैं तुम्हारी पत्नी मीनू चिड़िया को जाके सारी सच्चाई बता दूंगा।
मानो चिड़ा कालू कौवे को लेकर मीनू चिड़िया के पास चला जाता है।
आप यहाँ पर क्यों आए हैं? मैंने आपको मना किया था ना। रुक जाओ मीनू चिड़िया, मुझे तुम्हें एक बात बतानी है। तुम्हारे भाई मुनमुन चिड़े ने कुछ समय पहले मेरी पत्नी के दो अंडे तोड़ दिए थे, लेकिन मैंने फिर भी उसे कुछ नहीं कहा था। और अभी कुछ ही महीनों पहले मैंने तुम्हारे भाई को ढेर सारा भोजन उधार पर दिया था, जो तुम्हारा भाई अब मुझे वापस नहीं कर रहा था, इसीलिए मैंने गुस्से में तुम्हारे भाई को इतनी बुरी तरह से मारा था। तुम्हारे पति की तो इसमें कोई भी गलती नहीं है, तो फिर तुम अपने पति से आखिर क्यों नाराज हो? अजी मुझे माफ कर दें, मैंने यूं ही उस सोनू चिड़े की बातों में आपको इतना बुरा भला कहा और आपको छोड़कर भी चली गई थी। नहीं मीनू चिड़िया, कोई बात नहीं, शुक्र है कि तुम्हें सारी सच्चाई पता चल गई है, वरना तो तुम कभी मेरे घर में वापस नहीं आती। अजी आप मुझसे बिल्कुल ठीक कहते थे कि मेरा भाई बहुत बुरा है, लेकिन मैं आपकी बातों पर कभी यकीन नहीं करती थी और आज मुझे मेरे भाई की सारी सच्चाई पता चल गई है। मेरे भाई को बिल्कुल सही सजा मिल रही है, उसने दो मासूम अंडों को तोड़ा है, उसके साथ तो यही सब होना चाहिए। कालू कौवे, मैं मुनमुन चिड़े की जगह तुमसे माफी मांगता हूँ और मुनमुन चिड़े ने तुमसे जितना भी भोजन उधार लिया था वे सब मैं तुम्हें लौटा दूंगा।
इस तरह मीनू चिड़िया और मानो चिड़ा दोबारा से खुशी खुशी रहने लगते हैं। अगर आप सबको ये कहानी अच्छी लगी तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और कमेंट सेक्शन में अपनी राय देना ना भूलें।
एक दिन की बात है, मीनू चिड़िया भोजन लेने के लिए गई हुई होती है। इसी बात का फायदा उठाकर बाजू चील वहां पर आ जाती है और वे मीनू चिड़िया के दोनों ही बच्चों को अपने साथ ले जाती है।
अब तो मैं तुम दोनों को खूब मजे ले लेकर खाऊंगी, क्योंकि तुम्हारी मम्मा भी यहाँ पर नहीं आ सकती हैं और मैं अब तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगी।
मीनू चिड़िया के दोनों ही बच्चे तो बहुत ज़्यादा डर जाते हैं।
चलो एक काम करती हूँ, पहले मैं थोड़ा आराम कर लेती हूँ, उसके बाद मैं इन दोनों बच्चों को कढ़ाई में पकाकर खाऊंगी और खूब मजे करूंगी।
ये कहकर वे बाजू चील कुछ देर आराम करने लगती है।
रानी, हमें तो आज भोजन मिल ही नहीं रहा है। हम कब से भोजन ढूंढ रहे हैं। देखो, हम भोजन ढूंढते ढूंढते पहाड़ों की तरफ आ गए हैं। हमें तो यहाँ पर भी भोजन नहीं मिल रहा है। हम एक काम करते हैं, हम यहाँ पहाड़ों की तरफ थोड़ा और भोजन ढूंढते हैं, क्या पता हमें कहीं भोजन मिल जाए। हम अगर ऐसे बैठे रहेंगे तो हमें भोजन तो मिलेगा ही नहीं। और वैसे भी हमने चोरियां करनी तो छोड़ दी हैं, अब तो हमें सिर्फ और सिर्फ मेहनत करके ही भोजन खाना है। हाँ, तुम ठीक कहती हो, हम थोड़ी देर और यहाँ पर भोजन ढूंढते हैं, हमें जरूर भोजन मिल जाएगा।
और फिर कालू कौवा और रानी कौवी भोजन ढूंढने के लिए निकल जाते हैं। कालू कौवा और रानी कौवी भोजन ढूंढते ढूंढते जा रहे होते हैं कि कालू कौवे और रानी कौवे की नज़र मीनू चिड़िया के बच्चों पर पड़ती है। वे फौरन मीनू चिड़िया के बच्चों के पास आते हैं।
ये तो मीनू चिड़िया के बच्चे हैं। लगता है इस जालिम चील ने मीनू चिड़िया के बच्चों को पकड़ लिया है। मीनू चिड़िया तो बहुत ज्यादा परेशान हो रही होगी। हाँ, मीनू चिड़िया तो बहुत ज्यादा परेशान हो रही होगी। हमें किसी भी तरह इन दोनों बच्चों को मीनू चिड़िया के पास ले जाना होगा। ये मौका बहुत अच्छा है। चलो रानी, हम जल्दी से मीनू चिड़िया के बच्चों को यहाँ से ले जाते हैं। अगर चील उठ गई तो वह इन बच्चों के साथ हमें भी नहीं छोड़ेगी। चलो जल्दी करो।
फिर कालू कौवा जल्दी से वे जाल वहां से उठाकर फेंकता है और कालू कौवा और रानी कौवी मीनू चिड़िया के बच्चों को अपने साथ वहां से ले जाते हैं।
चिंकी चिड़िया और मानो चिड़ा कहाँ चले गई? मैं तो थोड़ी देर के लिए ही उनको अकेला छोड़ के गई थी, ना जाने वे दोनों कहाँ चले गए।
मीनू चिड़िया, तुम परेशान मत हो, हम चिंकी चिड़िया और मानो चिड़िया को ढूंढेंगे, यकीनन वे हमें जल्द ही मिल जाएंगे।
तोते, कहीं ऐसा तो नहीं कि मेरे यहाँ से जाने के बाद यहाँ पर कोई चील आ गई हो और वे चील ही मेरे मानो चिड़े और चिंकी चिड़िया को यहाँ से ले गई हो।
नहीं मीनू चिड़िया, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ होगा। चिंकी चिड़िया और मानो चिड़े हमें जल्द ही मिल जाएंगे।
तोता इतना कहता ही है कि कालू कौवा और रानी कौवी चिंकी चिड़िया और मानो चिड़े को वहां लेकर आ जाते हैं।
मानो चिड़े, चिंकी चिड़िया, तुम दोनों कहाँ चले गए थे? तुम्हें पता है मैं कितनी परेशान हो गई थी। कालू कौवे, रानी कौवी, ये दोनों तुम्हें कहाँ से मिले? मीनू चिड़िया, हम भोजन ढूंढते हुए जा रहे थे तो हमें सामने ही मानो चिड़ा और चिंकी चिड़िया एक जाल में कैद दिखे, तो हम फौरन उनके पास चले गए। इन दोनों को एक चील ने कैद किया हुआ था, लेकिन वे चील उस वक्त सो रही थी। हम इसी बात का फायदा उठाकर मानो चिड़े और चिंकी चिड़िया को वहां से छुड़ाकर ले आए हैं। कालू कौवे, रानी कौवी, तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। तुम दोनों की वजह से आज मेरे बच्चे मेरे साथ हैं। तुम दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया। मीनू चिड़िया, इसमें शुक्रिया कहने वाली कोई बात नहीं है, ये तो हमारा फर्ज था।
ये कहकर कालू कौवा और रानी कौवी वहां से चले जाते हैं।
मीनू चिड़िया, आज के बाद तुम कभी भी मानो चिड़े और चिंकी चिड़िया को घोंसले में अकेले छोड़कर मत जाना। हाँ तोते भाई, कभी नहीं। मैं आज के बाद कभी भी मानो चिड़े और चिंकी चिड़िया को घोंसले में अकेले छोड़कर नहीं जाऊंगी।
दूसरी तरफ जब वे चील आराम करके उठती है तो वे देखती है वहां पर ना तो मानो चिड़ा होता है और ना ही चिंकी चिड़िया। ये देखकर वे चील तो बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाती है।
ये क्या हो गया? इन दोनों बच्चों को तो मैंने यहीं पर ही जाल में कैद किया था। ये दोनों कहाँ चले गए? लगता है ये दोनों भाग गए हैं। मैं अब क्या खाऊंगी? मुझे बहुत जोरों से भूख लगी है। मुझे बहुत ज्यादा गुस्सा आ रहा है।
चील बहुत ज़्यादा गुस्से में होती है कि वे सामने देखती है, सामने कालू कौवे का एक बाल पड़ा हुआ होता है। वे बाल देखकर वे चील समझ जाती है कि चिंकी चिड़िया और मानो चिड़े को कौवा और कौवी ही यहाँ से छुड़ा कर ले गए हैं।
ये बाल तो कौवे का है। इसका मतलब पास के जंगल में जो कौवा और कौवी रहते हैं, वे कौवा और कौवी ही मीनू चिड़िया के बच्चों को छुड़ा कर ले गए हैं। इनको तो मैं ऐसा सबक सिखाऊंगी कि ये जिंदगी भर याद रखेंगे।
फिर जंगल में रात भी हो जाती है। वे चील एक चिट्ठी लिखती है और वे चिट्ठी लेकर कालू कौवे और रानी कौवी के घोंसले की तरफ चली जाती है। कालू कौवा और रानी कौवी आराम से सो रहे होते हैं। वहां पर वे चील आती है और वे चिट्ठी वहीं पर ही रखकर वहां से चली जाती है।
अगली सुबह जब कालू कौवा और रानी कौवी उठते हैं तो उनकी नज़र उस चिट्ठी पर पड़ती है। कालू कौवा वे चिट्ठी पढ़ने लगता है।
इस चिट्ठी में लिखा है कि जंगल की पास वाली गुफा में बहुत सारा भोजन पड़ा हुआ है। जिस किसी को भी वे भोजन चाहिए वे तुरंत वहां पर चला जाए। रानी, मुझे तो ऐसा लग रहा है कि कोई हमारे साथ मजाक कर रहा है, क्योंकि उस गुफा में तो कोई भी पक्षी आता जाता नहीं है। वे गुफा तो एकदम खाली रहती है। पर कालू जी, हम एक बार जाकर देख लेते हैं ना, अगर भोजन हुआ तो हमारा ही फायदा होगा और अगर भोजन नहीं भी हुआ तो हमारा क्या नुकसान है। हम एक बार जाकर तो देखते हैं कि उस गुफा में भोजन है या फिर कोई हमारे साथ मजाक कर रहा है। ठीक है रानी, अगर तुम कहती हो तो हम चलते हैं गुफा की तरफ।
और फिर कालू कौवा और रानी कौवी जंगल के पास वाली गुफा की तरफ चले जाते हैं। कालू कौवा और रानी कौवी जब उस गुफा के अंदर आते हैं तो वे देखते हैं वे गुफा तो एकदम खाली होती है। उस गुफा में ना तो भोजन होता है और ना ही कोई पक्षी। फिर अचानक कालू कौवे और रानी कौवी के ऊपर एक जाल आकर गिरता है और कालू कौवा और रानी कौवी जाल में कैद हो जाते हैं।
रानी, ये क्या हो गया? हमारे ऊपर जाल कहाँ से आ गया? हम तो जाल में कैद हो गए हैं, कोई हमें इस जाल से बाहर निकालो। कौवा और कौवी, ये तुम दोनों के ऊपर जाल मैंने ही फेंका है और तुम दोनों इस गुफा के अंदर आए, ये सारी साजिश भी मेरी ही थी। क्या इसका मतलब चील दीदी, वे चिट्ठी भी आपने ही भेजी थी हमें? हाँ, वे चिट्ठी भी मैंने ही भेजी थी। अब मैं तुम दोनों को नहीं छोड़ूंगी। तुम दोनों ने मेरे साथ बहुत बुरा किया है। तुम दोनों की वजह से कल पूरा दिन मैं भूखी रही। अब मैं तुम दोनों को कढ़ाई में पकाकर खा जाऊंगी और अपना पेट भरूंगी। पर चील बहन, हमने आपके साथ क्या बुरा किया जो आप हमारे साथ इतना बुरा कर रही हैं? हमें कढ़ाई में पकाकर खाने वाली हैं। कल इतनी मुश्किलों से मीनू चिड़िया के बच्चों को पकड़ा था और तुम दोनों मीनू चिड़िया के बच्चों को यहाँ से छुड़ा कर ले गए। ये किया है तुम दोनों ने। अब इसकी सजा मैं तुम दोनों को दूंगी और तुम दोनों को कढ़ाई में पकाकर खा जाऊंगी। रानी, ये बात चील को कैसे पता चली? चील तो सो रही थी ना।
इस गुफा में तो कौवा और कौवी गए थे, लेकिन वे अब तक इस गुफा से बाहर क्यों नहीं आए? कहीं वे कौवा और कौवी किसी मुसीबत में तो नहीं फंस गए ना? चलो मैं इस गुफा में जाकर देखता हूँ कि आखिर माजरा क्या है।
जब वे पक्षी उस गुफा के अंदर आता है तो वे देखता है कि एक चील ने कालू कौवे और रानी कौवी को एक कढ़ाई में डाला हुआ होता है और वे चील बस कालू कौवे और रानी कौवी को पकाने ही वाली थी।
बाप रे, ये चील तो कौवा और कौवी को कढ़ाई में पकाकर खाने वाली है। मुझे ये बात फौरन जाकर मीनू चिड़िया को बतानी पड़ेगी। अब मीनू चिड़िया ही कुछ कर सकती है।
वे पक्षी मीनू चिड़िया के पास आता है और मीनू चिड़िया को सारी बात बताता है।
बाप रे, कालू कौवे और रानी कौवी को चील ने पकड़ लिया है। मुझे किसी भी तरह कालू कौवे और रानी कौवी को उस चील से बचाना होगा।
फिर मीनू चिड़िया के दिमाग में एक बहुत ही अच्छा उपाय आता है और मीनू चिड़िया फौरन उस गुफा की तरफ चली जाती है जहां उस चील ने कालू कौवे और रानी कौवी को पकड़कर रखा हुआ था। मीनू चिड़िया फौरन उस गुफा में उस चील के पास आती है और मीनू चिड़िया कालू कौवे और रानी कौवी को कढ़ाई में देखकर बहुत ज़्यादा परेशान हो जाती है और वे चील से कहती है।
चील बहन, चील बहन, आप कौवा और कौवी को कढ़ाई में पकाकर बाद में खाइएगा। पहले आप अपने घोंसले में जाएं। आप वहां पर जाकर देखें, आपका एक अंडा एक उल्लू तोड़कर पी रहा है। आप जल्दी जाएं और उस उल्लू को जाकर सबक सिखाएं। क्या मेरा अंडा उल्लू तोड़कर पी रहा है? उस उल्लू की इतनी जुर्रत कि वे मेरा अंडा तोड़कर पिए। अभी मैं जाकर उसको बताती हूँ।
फिर वे चील गुस्से में वहां से चली जाती है।
मीनू चिड़िया, हमें बचा लो, ये चील हमें कढ़ाई में पकाकर खा जाएगी। तुम किसी भी तरह हमें इस चील से बचा लो। कालू कौवे, रानी कौवी, मैं तुम दोनों को बचाने के लिए ही आई हूँ। चलो चलो जल्दी करो और यहाँ से चलो, वरना वे चील दोबारा आ जाएगी।
कालू कौवा, रानी कौवी और मीनू चिड़िया फौरन वहां से अपने जंगल की तरफ चले जाते हैं। वे चील जब अपने घोंसले में आती है तो वे देखती है उसका अंडा तो बिल्कुल ही ठीक होता है। ये देखकर वे चील बहुत ज़्यादा खुश होती है। दोस्तों, इस कहानी से हमें ये सीख मिलती है कि अगर हम एक दूसरे की मदद करें तो हम बड़ी से बड़ी समस्याओं का भी आसानी से सामना कर सकते हैं। क्या आप सभी ने हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लिया है? अगर नहीं किया है तो जल्दी से जाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।